Hello everyone, welcome to School Diaries. इस वीडियो में करते हैं क्लास टू का EVS। लास्ट वीडियो में हमने गेम्स भी प्ले किया था। इस वीडियो में करते हैं हमारा next chapter, chapter number 18, EARTH AND ITS NEIGHBOURS। So chapter का नाम है EARTH AND ITS NEIGHBOURS। Earth हमारी पृथ्वी जहाँ पर हम रहते हैं और उसके नेबर्स मतलब उसके पड़ोसी जो हमारे स्पेस में हम देखते हैं, sun, moon, planet, solar system, है ना। तो ये सब क्या है, हमारे अर्थ के नेबर्स हैं, वो सारे प्लैनेट्स जो हमारे चारों तरफ घूमते हैं। तो चलिए उसके ऊपर है ये लेसन। सो हेवनली बॉडीज़, बड़ी बड़ी बॉडीज़, बड़ी बड़ी चीज़ें जो हमारे स्पेस में घूमती है, ठीक है। क्या क्या होता है स्पेस में? सोलार सिस्टम होता है, उसमें प्लैनेट्स हैं, सन है, अर्थ है, मून है, है ना। तो चलिए इसके ऊपर ये चैप्टर है, तो चैप्टर को रीड कर देते हैं। अब देखिए यहाँ पे बच्चे पूछ रहे हैं कि sir what are you doing with this binoculars. Sir ये आप ये बाइनोकुलर से क्या कर रहे हैं? तो बाइनोकुलर कौन सा होता है? जो छोटा सा होता है जिससे हम दूर की चीज़ें देखते हैं, लेकिन वो छोटे छोटे पर्पज़ के लिए होता है, वो छोटे डिस्टेंस को देखने के लिए होता है। लेकिन देखिए ये क्या है, ये बाइनोकुलर्स नहीं है। सर बोल रहे हैं कि ये बाइनोकुलर्स नहीं है, दिस इज़ अ टेलीस्कोप। ये एक टेलीस्कोप है। टेलीस्कोप क्या होता है, बहुत ही दूर तक हम देख सकते हैं चीज़ों को, जिससे हम स्काई में, स्पेस में चीज़ें देखते हैं, उसको हम टेलीस्कोप बोलते हैं, ठीक है। It is use to watch, वो किस लिए होता है? हेवनली बॉडीज़ को स्पेस में देखने के लिए। हेवनली बॉडीज़ मतलब जो सन, मून, सारे प्लैनेट्स, ये सारी चीज़ें हैं ना, तो उनको हम हेवनली बॉडीज़ बोलते हैं। तो उनको देखने के लिए होता है टेलीस्कोप। चलिए अभी हम चैप्टर को रीड करते हैं। The sun, the moon, the stars and the planets are called heavenly bodies. तो इन सभी चीज़ों को हम हेवनली बॉडीज़ बोलते हैं। किस किस को? सन को, मून को, स्टार्स को और सारे प्लैनेट्स को, और हमारा अर्थ भी, ठीक है। तो इन सबको हम हेवनली बॉडीज़ करके बोलते हैं। They are present in the outer space. ये सभी चीजें हैं जो हम अपने स्पेस में देखते हैं। अब देखिए test your knowledge, look at the pictures, name any three heavenly bodies. अब कोई तीन हेवनली बॉडीज के नाम आपको लिखने हैं। अभी हमने देखा था, है ना, तो कुछ भी लिख सकते हैं, सन लिख सकते हैं, मून लिख सकते हैं, या फिर स्टार लिख सकते हैं। द नेक्स्ट टॉपिक है सोलार सिस्टम। हमारा सोलार सिस्टम कैसा होता है? सो देखिए हमारा जो स्पेस है, जो अंतरिक्ष है, उसमें एक सोलार सिस्टम है जो कि एक रिंग रिंग टाइप से दिखता है, ऐसे ऐसे ऐसे, है ना। तो इसमें क्या होता है, हर एक लाइन में आप देख सकते हैं एक एक प्लैनेट है, है ना। ऐसे कितने प्लैनेट्स हैं? एट प्लैनेट्स हैं। तो, तो सबके बीच में कौन है? सन है, है ना। The solar system consist of sun and all planets that move around it. तो सोलार सिस्टम क्या है, एक सन है बीच में और उसके चारों तरफ ये सारे प्लैनेट्स जो हैं घूमते रहते हैं सन के चारों तरफ, ठीक है।
Then there are कितने प्लैनेट्स हैं? Eight planets in our solar system. Eight planets हैं हमारे सोलार सिस्टम में, और वो कौन कौन से हैं देखिए, दे आर मर्क्यूरी। अब देखिए यहाँ पे Mercury, Venus, Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune. अब ये प्लूटो नहीं है, ठीक है, ये पुराना है। अब यहाँ पे देखिए प्लूटो दिया है, लेकिन प्लूटो अभी एक प्लैनेट नहीं है, सिर्फ एट है। ये पहले पहले प्लूटो भी एक प्लैनेट हुआ करता था, नाइन प्लैनेट्स थे, लेकिन अभी सिर्फ एट ही है, तो आप प्लूटो नहीं बोलेंगे, ठीक है। सो एट प्लैनेट्स है हमारे सोलर सिस्टम में, जिसका नाम यहाँ पे दिया गया है। Then they move around the sun in their fixed path called orbit. और ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ना, ये देखिए, ये जो लाइन है जिसमें ये प्लैनेट्स घूमते हैं उसको हम ऑर्बिट बोलते हैं, क्योंकि इसी लाइन में वो जो है फिक्स्ड पाथ, मतलब वो पाथ हमेशा फिक्स रहता है, इसी लाइन में जो है सारे प्लैनेट्स ऐसे घूमते रहते हैं। तो सो ये जो लाइन है जिसपे वो घूम रही है उसे हम ऑर्बिट बोलते हैं, ठीक है। तो ये है सोलार सिस्टम जो हमारे स्पेस में है। अब देखिए यहाँ पे एक ट्रिक दी गई है जिससे हम प्लैनेट्स के नाम उनके करेक्ट ऑर्डर में याद कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको ये सेंटेंस याद करना है। देखिए, my very educated mother just served us noodles. इसका मतलब क्या है? मेरी बहुत ही एजुकेटेड मतलब पढ़ी लिखी मदर, ठीक है, जस्ट जस्ट अभी सर्व सर्व करना मतलब परोसना, जस्ट उन्होंने परोसा हमें, अस, क्या, नूडल्स। तो ये एक ट्रिक है, जस्ट एक फन सेंटेंस बनाया हुआ है जिसे अगर हम याद करें तो हम सारे प्लैनेट्स के ऑर्डर्स याद कर सकते हैं कि पहले क्या आता है फिर क्या आता है। तो आपको क्या करना है, ये सेंटेंस को याद रखना है, ठीक है। माय वेरी एजुकेटेड मदर, मेरी बहुत पढ़ी लिखी हुई मदर ने क्या किया, जस्ट सर्व्ड अस नूडल्स, अभी हमें परोसे कुछ नूडल्स, ठीक है। तो अब इसका मतलब क्या है, देखिए सबसे पहले माई आता है तो माई के लिए एम है ना फर्स्ट लेटर, तो एम से हो गया मर्कुरी। इस तरीके से याद करने के लिए है, ठीक है। फिर आप सोचेंगे नेक्स्ट वर्ड है वेरी, तो वेरी का वी से हो गया वीनस, एजुकेटेड, एजुकेटेड के ई से हो गया अर्थ, एम से हो गया मार्स, है ना। तो सेम फर्स्ट लेटर को आपको याद रखने के लिए है ये ट्रिक, ठीक है। देन जस्ट के लिए आप जुपिटर याद रखिए, देन सर्व्ड मतलब Saturn, us Uranus and noodles Neptune, ठीक है। तो अगर आपने ये सेंटेंस ऊपर वाला याद कर लिया तो सेंटेंस के हेल्प से आप प्लैनेट के ऑर्डर भी याद कर सकते हैं कि पहले कौन-कौन सा आएगा। तो उसके लिए ये सेंटेंस यहाँ पे दिया गया है। अब देखिए, earlier there were nine planets in our solar system, पहले हमारे सोलार सिस्टम में नाइन प्लैनेट्स थे, but now Pluto is no longer considered a planet. पर आजकल जो है, पर अभी जो है प्लूटो को एक प्लैनेट नहीं माना जाता because of its small size, क्योंकि उसका साइज जो है बहुत छोटा है और इसीलिए उसे एक ड्वार्फ प्लैनेट बोलते हैं। ड्वार्फ क्या होता है? छोटे लोगों को छोटी चीज़ों के लिए ये नाम दिया जाता है। जो छोटे-छोटे लोग भी होते हैं ना, जैसे मूवीज़ में उन्हें ड्वार्फ बोलते हैं, तो इसीलिए बहुत ही छोटे साइज़ के कारण प्लैनेट को, प्लूटो को अभी ड्वार्फ प्लैनेट बोला जाता है, वो अभी एक मेन प्लैनेट नहीं है, ठीक है। तो ये है जो यहाँ पे बात बताई गई है। अब नेक्स्ट हमारा टॉपिक है सन। सन कैसा होता है देखिए, sun is a brightest heavenly body in the space we can see. Sun सबसे ब्राइटेस्ट बॉडी है जो हम स्पेस में देख सकते हैं। पर सन क्या है देखिए, it is actually a star. पर सन जो है एक स्टार है। It is fixed at one place, क्योंकि वो घूमता नहीं है, वो एक ही जगह पर रहता है, वो उसकी जगह फिक्स है, वो बाकी प्लैनेट्स की तरह घूमता नहीं है, है ना। It is a huge ball, एक बहुत बड़े बॉल की तरह है, ऑफ हॉट बर्निंग गैसेस, जैसे कि एक जलता हुआ बहुत ही बड़ा आग का गोला है, ठीक है। Which gives us heat and light, और सन हमें क्या देता है, हीट देता है और लाइट देता है, ठीक है। Then it takes one year for earth, और अर्थ को ना पूरा एक ईयर लगता है, एक साल लगता है पूरे सन का रोटेशन करने के लिए। मतलब सन, जैसे कि अभी हमने सोलार सिस्टम में देखा था ना कि अर्थ यहाँ पर बैठा है, हम यहाँ पर बैठे हैं ना, तो ये अर्थ ना घूमते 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 ना पूरा सन का जब एक रोटेशन मार लेता है और वापस इस जगह पे आ जाता है ना, तभी क्या होता है देखिए वन ईयर कंप्लीट होता है, ठीक है। तब जाकर हमारा एक साल होता है। जैसे अभी 2022 से हम 23 में आ गए, कैसे आ गए, क्योंकि अर्थ ने पूरा राउंड मारते मारते सन का एक राउंड मार लिया, तब 2022 से 2023 हो गया, है ना। अब 24 होने के लिए फिर से अर्थ ने स्टार्ट कर दिया होगा घूमना, है ना, और घूमते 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 जब ये फिर से वापस इस ऑर्बिट में घूम रहा है, ठीक है, और फिर यहाँ पर आएगा तो 2024 हो जाएगा। उसका मतलब, मतलब अर्थ जो है पूरा एक साल लेता है सन को रोटेट करने के लिए। अब नेक्स्ट देखिए, many solar system make a galaxy, there are many galaxies in space, our galaxy is called Milky Way galaxy. अब देखिए ऐसे बहुत सारे सोलर सिस्टम से जो है एक गैलेक्सी बनता है और बहुत सारे गैलेक्सीज होते हैं हमारे स्पेस में। तो जो हमारा गैलेक्सी है, मतलब जिसमें अर्थ है, तो उस गैलेक्सी का नाम है मिल्की वे गैलेक्सी, ठीक है। तो ये नाम भी याद रखिए, मिल्की वे। हमारा गैलेक्सी जो हमारा सोलर सिस्टम जहाँ पे घूम रहा है ना, उसका नाम है मिल्की वे गैलेक्सी, ठीक है। अब देखते हैं आगे, test your knowledge, write two uses of sunlight. दो यूजेस लिखने हैं सनलाइट के। सनलाइट हमें क्या क्या देता है सारे लिविंग बीइंग्स को जो अर्थ पे रहते हैं। Sunlight helps the plants to grow, है ना, प्लांट्स को ग्रो करने में सनलाइट मदद करता है। हमारे लिए देखिए हमें हीट और लाइट मिलता है, हमारे अर्थ के टेम्परेचर को बैलेंस्ड रखता है। It helps in drying our clothes, है ना, कपड़े भी सूखते हैं सनलाइट में, है ना। तो बहुत सारे फायदे हैं सनलाइट के, तो हम कोई दो यहाँ पे लिख देंगे। अब नेक्स्ट टॉपिक है स्टार्स। स्टार्स क्या होते हैं? एट नाइट, रात को हम देखते हैं, we can see millions of stars in the sky. हम बहुत सारे स्टार्स देखते हैं स्काई में। सम ऑफ देम, कुछ बड़े होते हैं, बिगर और हॉटर देन सन। और देखिए सन भी एक स्टार ही है, है ना। तो बाकी जो स्टार्स है ना, उसमें से कुछ स्टार्स ऐसे भी होते हैं जो सन से भी बड़े होते हैं और गर्म होते हैं, but they are so far away that they look small to us. पर जो स्टार्स हैं वो बहुत बड़े होते हैं लेकिन इतने दूर हैं हमसे कि हमें वो छोटे लगते हैं, लेकिन इन रियल वो बहुत ही ज़्यादा बड़े होते हैं उनके साइज़ में। ठीक है, तो ये है स्टार्स के बारे में। अब अर्थ के बारे में क्या बताया देखिए, Earth is the third planet in the solar system. Earth जो है तीसरा प्लैनेट है हमारे सोलार सिस्टम में जहाँ पर हम रहते हैं। It is an amazing planet, ये एक कमाल का प्लैनेट है, अमेजिंग प्लैनेट है। क्यों? क्योंकि it is the only planet which has life, क्योंकि उसी प्लैनेट में लाइफ है, लोग रहते हैं, जीव जंतु रहते हैं, एनिमल्स रहते हैं, प्लांट्स ग्रो होता है, सारा जो लाइफ है वो सिर्फ अर्थ में है। और क्या है अर्थ में देखिए, it has both air and water to support plants and animal life. और अर्थ में क्या है देखिए, पानी है और हवा है, एयर एंड वाटर, इसी से सारे लिविंग बीइंग्स रहते हैं। It is not completely round. अब जो अर्थ है वो पूरा कंप्लीटली राउंड नहीं है, वो कैसा है देखिए, has slightly flattened from top to bottom, पूरा कंप्लीटली राउंड नहीं है, देखिए थोड़ा सा चपटा है, फ्लैटेंड है, फ्लैट है फ्रॉम टॉप टू बॉटम। ठीक है, पूरा एकदम से प्रॉपर राउंड नहीं है। ठीक है, then it has both natural and man made things. अब अर्थ में क्या है, नेचुरल थिंग्स भी हैं, जैसे रिवर्स, माउंटेन्स, प्लांट्स, ट्रीज, ये सब नेचुरल थिंग्स है जो पहले से है, और मैन मेड थिंग्स जो लोगों ने बनाई है, वो सारी चीज़ें जो हम चारों तरफ देख सक-, देख सकते हैं, रोड, बिल्डिंग और सारी सामान जो लोगों ने बनाए हैं, तो दोनों है अर्थ में। Earth is at just the right distance from the sun. और ये ऐसा क्यों है ना, अर्थ सिर्फ ए-, अर्थ ही एक ऐसा प्लेनेट है जो एकदम करेक्ट डिस्टेंस में है सन से। ठीक है, ना कि बहुत ज़्यादा पास है ना बहुत ज़्यादा दूर है। अर्थ का जो पोजीशन है वो एकदम परफेक्ट है और इसीलिए यहाँ पर लाइफ है। तो हमारा जो अर्थ है वो सन के एकदम पास भी नहीं है, अगर पास होता तो क्या होता, बहुत ज़्यादा गर्मी होती और कोई वहाँ पर रह नहीं पाता, और बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं है, दूर होता तो क्या होता, एकदम ठंडी होती और तब भी कोई ना रहे, कोई नहीं रह पाता। ठीक है, so neither hot nor cold for plants and animals to survive, और इसीलिए प्लांट्स और एनिमल्स अर्थ पे सर्वाइव करते हैं, रहते हैं, जीते हैं, और अर्थ एक परफेक्ट प्लैनेट बन गया लिविंग थिंग्स के लिए। अब देखिए यहाँ पे फिल इन द ब्लैंक्स है, इसे कंप्लीट करते हैं। Three fourth part of the earth is covered. Three fourth part earth के ज़्यादातर एरिया में क्या है, पानी है। ठीक है, तो वाटर लिख देते हैं। थ्री फोर्थ मतलब ज़्यादा एरिया में पानी और वन फोर्थ मतलब एक चौथाई भाग में उसका लैंड है। ठीक है, the earth takes dash hours to complete one rotation on its axis. इसका मतलब क्या है, अर्थ ना अपने ही जगह पर घूमता है और सन के चारों तरफ भी घूमता है। ठीक है, तो अपने ही जगह पर एक बार घूमने में वो कितना टाइम लेता है, तो वो है 24 आवर्स, जो हमारा पूरा एक दिन होता है, है ना, जिसमें दिन भी है रात भी है, पूरा 24 आवर्स। ठीक है, तो ये टाइम लेता है अर्थ अपने जगह पर घूमने के लिए। आगे देखते हैं, नेक्स्ट टॉपिक है मून। मून क्या है देखिए, Is moon is the nearest neighbour in the sky. तो मून है अर्थ का सबसे पास वाला पड़ोसी, जो हमारे सबसे पास है स्काई में, ठीक है। It is much smaller than earth in size. वो जो है मून जो है अर्थ से बहुत छोटा है साइज में। Moon shines in the night. Moon कब चमकता है? रात को चमकता है। पर क्या मून का अपना लाइट है? नहीं, है ना। It does not have the light of its own. तो मून का अपना कोई लाइट नहीं है। वो कौन से लाइट में चमकता है? वो सनलाइट के लाइट का ही रिफ्लेक्शन है जो मून में पड़ता है, ठीक है। So it reflects the light of the sun. तो सूरज की रोशनी ही जो है मून पे पड़ती है, जिससे कि मून भी चमकता है, ठीक है। तो it reflects the light of the sun which we can see as moonlight. और हम उसे मून लाइट बोलते हैं, चांद की रोशनी बोलते हैं, लेकिन इन रियल मून का अपना कोई लाइट नहीं है, ठीक है। सन का लाइट ही है जो उस पर पड़ता है और हमें मून लाइट की तरह दिखता है। Once in a month we see a fully round moon in the sky. पूरे महीने में एक ही दिन है जब हमें फुल मून दिखाई देता है। फुल मून मतलब हमें पूरा मून दिखाई देगा, पूरा एकदम सर्कल, पूरा राउंड हमें दिखाई देगा। सो, बाकी दिनों में हम ऐसे हाफ मून देखते हैं, है ना, पर महीने के एक दिन हमें पूरा मून दिखाई देता है, फुल मून। उसको हम क्या बोलते हैं? फुल मून या पूर्णिमा बोलते हैं। उसका मतलब पूरा मून हमें दिखाई देता है महीने के एक दिन में। समटाइम्स, और कभी-कभी, sometimes we can not see moon at all in night. कभी-कभी हमें मून दिखाई नहीं देता पूरी रात में। This is called new moon और अमावस्या, और उसको हम न्यू मून बोलते हैं या अमावस्या बोलते हैं, जब हमें मून दिखाई ही नहीं देता पूरी रात को। अब नेक्स्ट देखते हैं मून के बारे में बताया कि it has no air and water on it. अब अर्थ की तरह मून में देखिए पानी भी नहीं है, हवा भी नहीं है। सो, इसीलिए क्या होता है, वहां पर कोई रह नहीं सकता। It takes 28 days to complete one circle around the earth. और मून को ना पूरा 28 दिन लगता है, मतलब पूरा एक महीना लगता है अर्थ के चारों तरफ घूमने के लिए, ठीक है। जैसे अर्थ को पूरा साल लगता है ना सन के चारों तरफ घूमने के लिए, जैसे हमारा अर्थ सन के चारों तरफ घूमता है, उसी तरीके से मून भी अर्थ के चारों तरफ घूमता है। मून हमारी रोटेशन करता है, ठीक है। सो मून को हमारे अर्थ को रोटेट करने में, मतलब हमारे अर्थ के चारों तरफ घूमकर आने में पूरे 28 डेज लगते हैं, मतलब एक महीने तक का समय लगता है। ये बात है जो यहाँ पर बताई गई है। अब देखिए, the people who go to space, वो लोग जो स्पेस में जाते हैं, अंतरिक्ष में जाते हैं, रॉकेट्स में जाते हैं, उन्हें हम एस्ट्रोनॉट बोलते हैं, ठीक है। It takes a lot of courage and hard work, और ये बहुत ही मेहनत का काम है एक एस्ट्रोनॉट बनना, और बहुत ज़्यादा साहस भी चाहिए, हिम्मत भी चाहिए, क्योंकि बहुत ही रिस्की होता है, है ना। तो एस्ट्रोनॉट बनना भी कोई आसान काम नहीं है, है ना।
सो, अब यहाँ पे देखिए फेसेस ऑफ मून दिए हैं कि मून कैसे कैसे घूमता है, तो हमें कैसे कैसे दिखाई देता है। देखिए ये मून के वो सारे फेसेस हैं जो हमें अर्थ से दिखाई देते हैं। देखिए किसी दिन हमें ऐसे दिखाई देता है, फिर कभी थोड़ा और ज़्यादा मोटा सा दिखाई देता है, और पूरा महीने में एक बार हमें फुल मून दिखाई देता है। बाकी दिन में हम ऐसे आधा आधा मून ही देख सकते हैं। ये मून का फेसेस है जो हम अर्थ से देखते हैं। तो यही आपका चैप्टर था। अब इसके एक्सरसाइजेस देखते हैं। अब देखिए सही ऑप्शन पे आपको टिक करना है। It is not a heavenly body, इसमें से कौन सा है जो हेवनली बॉडी नहीं है? वो कौन सा है? वो है क्लाउड्स। ठीक है, क्लाउड्स एक हेवनली बॉडी नहीं है। Then it is our nearest neighbour in the sky, इसमें से कौन सा है जो हमारा सबसे पास वाला पड़ोसी है? वो कौन है? मून, जो अर्थ के जो अर्थ का नेबर है। देन अर्थ जो है सन को रोटेट करने में कितना समय लेता है? पूरा एक साल लेता है, है ना। सो वन ईयर में कितने दिन होते हैं? वन ईयर में 365 दिन होते हैं। तो अर्थ पूरा 365 दिन लेता है और 6 घंटे भी लेता है, यानी 6 आवर्स भी लेता है। ठीक है, यहाँ पे हम 365 डेज एंड 6 आवर्स लिख देते हैं। ठीक है, then next dash is not a planet, इसमें से कौन सा है जो प्लैनेट नहीं है? वो है सन। सन एक स्टार है और ये बाकी सारे प्लैनेट्स के नेम है। Moon takes dash days to complete one circle around the earth. तो मून कितना दिन लेता है अर्थ को रोटेट करने के लिए? 28 डेज लेता है। अभी हमने चैप्टर में पढ़ा था। अब आगे देखते हैं। सो, यहाँ पे करेक्ट आंसर लिखना है आपको। देखिए it gives us heat and light, वो कौन है? वो है सन, जो हमें हीट और लाइट देता है। It is called a blue planet. Blue planet कौन है? अर्थ, है ना। It moves around the earth in 28 days. तो वो कौन है जो अर्थ के चारों तरफ घूमता है, जो अर्थ के चारों तरफ रोटेट करता है 28 डेज में, वो है मून। ठीक है, then he goes to space in rocket. कौन है जो स्पेस में जाता है? रॉकेट में, वो एस्ट्रोनॉट है जो जाते हैं। ठीक है, then the path of a planet, ये जो पाथ है वो वे जिसमें प्लैनेट्स रोटेट करते हैं उसको हम क्या बोलते हैं? ऑर्बिट, है ना, हमने चैप्टर में पढ़ा था। सो, आपको ऐसे कंप्लीट करना है। और देखिए वो एक्टिविटी जो हम सुबह करते हैं डे लाइट में, ठीक है, डे टाइम में, वहां पर आपको सन ड्रॉ करना है और नाइट एक्टिविटीज के लिए आपको स्टार ड्रॉ करना है। तो देखिए यहाँ पे क्या ड्रॉ करेंगे, तो स्कूल में हम कब जाते हैं? सुबह जाते हैं, तो हम यहाँ पे सन ड्रॉ कर देते हैं। देन साफ सफाई भी हम सुबह ही करते हैं ना, तो ये भी डे एक्टिविटी है। देन देखिए शाम को बच्चे खेलते हैं, तो ये भी डे एक्टिविटी है क्योंकि नाइट एक्टिविटी नहीं है, रात को नहीं खेलते हैं ना। देन रात को सोते हैं, तो ये नाइट एक्टिविटी है, यहाँ पे स्टार ड्रॉ कर देंगे। ठीक है, तो ऐसे आपको ये कंप्लीट करना है। देन किचन में कुकिंग सब कब होता है? वो भी दिन में ही होता है, रात को नहीं होता ना, तो डे एक्टिविटी है। देन पढ़ाई है ना, ये भी डे एक्टिविटी है। देन साइकिल चलाना, बाहर जाकर खेलना, ये भी हम दिन में ही करते हैं, डे एक्टिविटी है। यहाँ पे देखिए ये रात को काम कर रहा है, तो ये नाइट एक्टिविटी है जो यहाँ पे दिखाई गई है। ठीक है, तो ऐसे आपको ये कंप्लीट करना है। और आगे देखिए यहाँ पे वॉवल्स से कंप्लीट करना है, मतलब यहाँ पे प्लैनेट्स के नेम दिए हैं आपको करेक्ट वॉवल्स ऐड करना है। वॉवल्स कौन से होते हैं? ए ई आई ओ यू, ठीक है, ये होते हैं ना वॉवल्स। तो इसमें से सही वॉवल्स लगाकर आपको इन प्लैनेट्स के नेम फिल करने हैं। सो ऐसे इन वॉवल्स को फिल करना है और इसे कंप्लीट करना है। और इसी के साथ हमारा ये लेसन भी यहाँ पे कंप्लीट हो गया है। अब मिलते हैं अगले वीडियो में अगले लेसन के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।